नमस्कार बच्चो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही मनोरंजक कहानी लेकर आई और आज की हमारी कहानी होगी हिंदी में और हिंदी में इसलिए क्योंकि आने वाले रवी बार को 21 वर्गरी को इंटरनाशनल Mother Language Day है और मेरी मात्रबाशा है हिंदी तो मैंने सोचा क्यों नहीं आज आप सबको में एक कहानी हिंदी में सुनाओं तो चलिए शुरू करते हैं हमारी कहानी में आज एक बच्चा है और उस बच्चे का नाम है अनिल जब अनिल मा से कुछ मांगता है वह कहती है ये वाला नहीं बजार में भी दुकानदार अनिल से कहते हैं ये वाला नहीं क्या उस नाराज छोटे से बचे को कुछ मिलता भी है चलिए ढूनते हैं हमारी आज की कहानी में हमारी आज की कहानी का शेशक है जिसका ट्रान्स्लेशन किया है रमा शर्वाने क्योंकि इसकी ओरिजिनल स्टोरी इंगिलिश में है I want that one तो चलिए सुनते हैं आंज की कहानी मुझे वो वाला चाहिए अम्मा की छुट्डी का दिन था, वे एक कुछ तक पढ़ रही थी, अनिल की भी छुट्डी दी, वे कुछ करना चाहता था, वे अम्मा से बोला, उस नीली वाले बकसे में क्या है, जरा मुझे दिखाओ, दिखाओ, मुझे देखना है, अम्मा बोली, बाद में देख लेना, अनिल ने कुर्सी के उपर एक स्टूल रखा और चड़ गया, नीला बकसा उतारने के लिए, अम्मा ने उसे डाटते हुए कहा, नहीं, ऐसा मत करो, सारे उपर रखे हुए बकसे हमारे सर पर गिर जाएंगे, अनिल को बहुत गुसा आया, वे अपनी मा से भी बहुत गुसा हो गया, देखो अनिल की शकल पर कितना गुसा है, ओ, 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 चलिए देखते हैं फिर, आगे क्या हुआ, अम्मा ने उसे मनाते हुए कहा, जैसे सब की अम्मा करती है, चलो, बजार से तुम्हारे लिए कुछ लेकर आते हैं, अनिल बजार जाने के बाद भी बहुत में था, उसने एक संत्रे की और इशारा करते हुए कहा, मुझी वो वाला चाहिए, नहीं, नहीं, सारे संत्रे नीचे गिट चाहेंगे, दुकानदार बोला, मुझी वो वाली किताब चाहिए, अनिल बोला, दुकानदार बोला, नहीं, नहीं, वो वाली नहीं, ये वाली ले अनिल समोसों के धेर से एक समोसा खीचने लगा दुकानदार गुस्से से बोला हट मत लगाना नहीं तो मेरे सारे समोसे नीचे किर जाएंगे मुझे वो वाला चाहिए अनिल जोर से चीखा अब अनिल बहुत गुस्से में था और उसका मन बड़ा खराब था नहीं नहीं अनिल बुगा ऑचोऑ की तरह जोर जोर से रोने लगा है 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 अमा वो वाला ले लेते हैं अनिल ने कहां अनिल ने बड़े प्यार से वहां पिलों के ढेष से बुरा पिल्ला उठाया, मैं तुमसे बहुत गुसा हूँ अम्मा, सारी पिल्ले ही मीचे गिरा देती, अम्मा मुस्कुराने लगी, अनल भी मुस्कुराने लगा, अब वे जरा भी नराज नहीं था तो बच्चों ये थी हमारी आज की कहानी, मुझे वो वाला चाहिए, मैं आशा करती हूँ, आप सभी को हमारी आज की कहानी बहुत पसंद आई, तो International Mother Language Day पे जरूर याद रखेगा, और एक कहानी खुद से जरूर पढ़िएगा, भूलिएगा नहीं, और मेरा इंतिजार कीजेगा, मैं जल्दी वापिस आऊंगी, एक और मनोरंजक कहानी के साथ, अरे अरे रुको रुको, आपने मेरा चैनल सब्स्ट्राइब किया क्या, नहीं किया तो जरूर करना, और बेल बटन भी जरूर तबाना, चलो अब मैं चलती हूँ, जल्दी ही वापिस आऊंगी, फिरसे कहानी के साथ